हेलो दोस्तों, स्वागत है, मैं हूं फोटो टेन और आ गया है एक और बिल्कुल नया वीडियो। तो लास्ट टाइम हमने बहुत सारे मिसलेनियस टॉपिक के ऊपर बात किया था। सबसे पहले हमने बात किया था डिज्नी का न्यू ईयर सरप्राइज के बारे में, जहां पर हमें पता चला था कि डिज्नी ने रिसेंटली स्टार्ट किया है Spidey and his amazing friends और क्लासिक डोरेमोन। उसके बाद हमें पता चला था कि हॉटस्टार पर एनिमे आना स्टार्ट हुआ है, जो कि सच में एक कमाल की बात है। फिर हमें पता चला ड्रैगन बॉल सुपर सीजन टू के बारे में, जो प्रोबेबली इस साल आने वाला है। और फिर हमें पता चला था कुछ एक्स्ट्रा अपडेट्स जैसे कि टाटा स्काई का रिब्रांड होना वगैरह वगैरह। तो अगर आपको उस बारे में जानना है तो लास्ट वीडियो को जरूर चेक कीजिएगा, और आज हम उसी से ही कंटिन्यू करेंगे क्योंकि आज भी है काफी सारे इंटरेस्टिंग अपडेट्स, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखना। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग मेरे साथ सोशल मीडिया में इंटरेक्ट करना चाहते हो तो फिर इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन है, वहां पर जाके मुझे फॉलो कर दीजिएगा। साथ ही साथ हमारे चैनल में जितने भी व्यूज आते हैं उनके अंदर बस कुछ ही प्रतिशत लोग हमारे चैनल से एक्चुअली सब्सक्राइब्ड है। तो फिर जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उन्होंने मैं बताना चाहता हूं कि अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगता है तो फिर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री होता है, इससे आपको कुछ गंवाना नहीं पड़ेगा और इससे हमें काफी मदद भी मिलता है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहला न्यूज है ETV Bal Bharat को लेकर, जो कि सच कहूं तो एक सैड न्यूज है और एक गुड न्यूज भी। तो लास्ट ईयर को ईटीवी नेटवर्क ने एक किड्स चैनल लॉन्च किया था जिसका नाम था ETV Bal Bharat. तो अगर सच बताया जाए तो फिर ETV Bal Bharat animation contents के लिए एक कमाल का चैनल है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आपको कमाल के एनिमेशन कंटेंट्स देखने को नहीं मिलेगा, उसके साथ साथ आपको ये सभी शोज बारह डिफरेंट रीजनल लैंग्वेज में भी देखने को मिलेगा। ETV Bal Bharat ने लास्ट ईयर को हमें काफी सरप्राइज भी दिया था क्योंकि उन्होंने कुछ कुछ एनिमेस टेलीकास्ट किया था एनिमे बोल के, लेकिन अनफॉर्चुनेटली फर्स्ट अप्रैल यानी कि जिस दिन से एनटीओ 2.0 जारी होने वाला है उस दिन से हमें ETV Bal Bharat में एक मेजर चेंज देखने को मिलेगा। अब तक तो आपको एनटीओ 2.0 के बारे में सब कुछ पता ही होगा। इस रूल के चलते सभी टीवी नेटवर्क्स अपने चैनल्स का नाम, प्राइस एटसेट्रा बदल सकते हैं। तो ETV Bal Bharat जिसका 12 रीजनल लैंग्वेज के लिए 12 रीजनल चैनल्स हैं, उनमें से 6 चैनल फर्स्ट अप्रैल से शट डाउन होने वाला है। तो इसका रीजन भी बहुत ही ज्यादा सिंपल है, 12 डिफरेंट चैनल होने के वजह से टीआरपी सेपरेट हो जाता है और इसीलिए शायद उन्होंने फैसला लिया होगा कि वो लोग अपने चैनल के अमाउंट को डिक्रीज कर दे जिससे कि उन्हें टीआरपी ज्यादा मिले। तो कौन कौन से चैनल शट डाउन होने वाला है? पंजाबी, गुजराती, मराठी, ओडिया, बंगाली और आसामीज। इसके अलावा जो जो चैनल रहने वाला है वो है इंग्लिश, हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा और मलयालम। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि चैनल बंद हो जा रहा है इसका मतलब लैंग्वेज भी आपको नहीं मिलेगा, तो फिर आप गलत हो, क्योंकि जो नॉर्मल चैनल है ETV Bal Bharat एचडी और एचडी का, वहां पर आपको 12 के 12 रीजनल लैंग्वेज देखने को मिल जाएगा। बट एनीवे ये था ETV Bal Bharat का अपडेट।
अब हम बात करेंगे डिज्नी के एक छोटे से अपडेट को लेकर। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि Disney plus Hotstar South East Asia पर अवेलेबल हुआ है एनिमेस, और अभी तक बस ऐड किया गया है तीन एनिमेस जो है Platinum End, the Far Away Paladin और रिसेंटली ऐड किया गया है द प्रॉमिस नेवरलैंड। तो इसके अलावा भी और दो नया एनिमेस कंफर्म हो चुका है जो Disney plus Hotstar South East Asia पर आने वाला है। और इन दोनों के नाम को देखकर मैं सोच रहा हूँ कि कब इंडिया में भी एनिमे आना स्टार्ट होगा, क्योंकि जो दो एनिमेज आने वाला है उनका नाम है डीमन स्लेयर और अटैक ऑन टाइटन। तो सच में 2021 के अक्टूबर मंथ पर जब ये फर्स्ट टाइम अनाउंस किया गया था कि डिज्नी पर एनिमे आने वाला है, तब मैंने सोचा था कि हार्डली ये लोग घिबली फिल्म्स या फिर मिड शोनेन एनिमेस को ही लाएंगे, लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि ये लोग जो हो सके वो ले आएंगे। तो मेरे ख्याल से अब वक्त हो ही गया है कि हम हॉटस्टार इंडिया को भी जाके रिक्वेस्ट करना स्टार्ट कर दे कि वो लोग साउथ ईस्ट एशिया की तरह अपने प्लेटफॉर्म पर एनिमे लाना स्टार्ट कर दे। तो गाइस मैं एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट आपके साथ शेयर कर देना चाहता था। याद ही होगा कि दो दिन पहले मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट किया था बेब्लेड मूवीज को लेकर। तो गाइस आपको याद ही होगा कि मैंने बताया था कि दो बेब्लेड का मूवी मार्वल एज के ऊपर रिपीट होने वाला था, और आपको याद ही होगा कि टाइमिंग कैसा था। एक मूवी का टाइमिंग था रात ग्यारह बजे और दूसरा एक मूवी का टाइमिंग था सुबह एक बजे। तो मेरा बस सवाल यही है कि ऐसा टाइमिंग रख के फायदा क्या है। बेब्लेड मेटल का जो फिल्म है वो फर्स्ट टाइम आया था लास्ट ईयर के अगस्त या फिर जुलाई को, और मुझे अभी भी याद है कि उसके बाद एक बार भी उसे रिपीट टेलीकास्ट किया नहीं गया था। और जब एक बार रिपीट टेलीकास्ट देखने को मिला टीवी पर, उसका टाइमिंग भी था मिडनाइट। तो लास्टली अपडेट है कार्टून नेटवर्क को लेकर। तो जनवरी में चार नया हैरी पॉटर का फिल्म आने वाला था कार्टून नेटवर्क में, जिनमें से ऑलरेडी दो टेलीकास्ट हो चुका है और बाकी है बस दो नया फिल्म्स। तो जो दो फिल्म बाकी है वो है Harry Potter and the Deathly Hallows part one और पार्ट टू आने वाला है नेक्स्ट टू संडेज यानी कि जनवरी 16 और जनवरी 23 को। मोस्ट प्रोबेबली शाम को आने वाला है 7:15 पीएम पर। तो एक और शेड्यूल अपडेट है जो मोस्ट प्रोबेबली कार्टून नेटवर्क पर टेम्पोररी है, परमानेंट नहीं होगा। कार्टून नेटवर्क ने रिसेंटली अपने टेलीकास्टिंग से एकेंस को रिमूव कर दिया है, जो कि काफी ज्यादा अजीब है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो इंडियन चैनल्स है ये लोग अपने ओरिजिनल प्रोग्राम या फिर इंडियन एनिमेटेड स्टफ्स को बहुत ही ज्यादा प्रायोरिटी देते हैं। तो गाइज यही था आज का न्यूज और अपडेट्स। बताइए कि आज का अपडेट्स आप लोगों को कैसा लगा, और अगर कोई सवाल है तो फिर उसे नीचे जरूर पूछिएगा, मैं उसका जवाब देने के लिए हमेशा तैयार हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो फिर लाइक ठोको, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबाना मत भूलना। ऐसे वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहना। तो मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ।